नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। झारखंड कैडर की सीनियर आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल सुर्खियों में है, क्योंकि ईडी ने कल उनके 20 से अधिक ठिकानों पे जो छापेमारी की है उसमें अकूत संपत्ति के बारे में पता चला है, जिसका डॉक्यूमेंट्स की छानबीन वो कर रही है। और इसी बीच खबर आई कि उनके यहाँ से लगभग 20 करोड़ की नकदी मिली है, उनके सीए के यहाँ से भी मिली है, जिसको गिनते गिनते मशीनें थकने लगी हैं। आखिर कौन है ये पूजा सिंघल और क्यों सरकार इनको बचाती रही? तो आपको बता दें कि पूजा सिंघल 2000 बैच की आईएएस अधिकारी है, जिनको कार्डर मिला झारखंड, और इन्होंने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराया है। सबसे कम उम्र में आईएएस में सिलेक्शन के लिए 21 साल 7 दिन की उम्र में इनका सिलेक्शन हो गया था। शुरू में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, लेकिन धीरे धीरे भ्रष्टाचार में इनके पैर धंसते चले गए। निजी जीवन भी काफ़ी विवादित रहा। उसके बाद इन्होंने दूसरी मैरिज की। कैसे ये नौकरी का इनका सफ़र रहा और निजी जीवन कैसे विवादों से इनका चोली दामन का साथ रहा, जरा सुनिए इस पे एक रिपोर्ट। देश की सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा 21 साल 7 दिन की उम्र में पास करने वाली पूजा सिंघल का निजी जीवन विवादों में रहा है। जब इन्होंने आईएएस की परीक्षा पास की, उसके बाद इनकी मैरिज दूसरे आईएएस अधिकारी राहुल पुरवार से हुई, लेकिन शुरुआत में ही दोनों में अनबन हुई और तलाक हो गया। फिर इनकी शादी अभिषेक झा से हुई। इससे पारिवारिक जीवन में थोड़ी शांति आई, लेकिन महत्वाकांक्षाएं कुलाचे भरने लगी। ससुराल वालों के व्यवसायिक हितों को फायदा पहुंचाने के लिए इन पे गंभीर आरोप लगे। में उपायुक्त के कार्यकाल के दौरान एक दिन अचानक खबर मिली कि नक्सलियों ने जहरीली सुई से पूजा सिंघल पर हमला किया है। जब उन्हें आनन फानन में इरवा स्थित अपोलो अस्पताल में भर्ती कराया गया तो उनकी जान बची। हालांकि दूसरी चर्चा ये रही कि उन्होंने खुद जहर देकर जान देने की कोशिश की और बाद में कोई केस न हो, इसलिए ये कहानी बनाई गई। जानकारी के मुताबिक अभी जो ईडी ने उनके 20 से अधिक ठिकानों पर छापेमारी की है, उनके यहाँ से 150 करोड़ रुपए के बेहिसाब संपत्ति से संबंधित दस्तावेज मिले हैं। आधिकारिक पुष्टि होनी बाकी है। ईडी ने शुक्रवार को झारखंड की राजधानी रांची के विभिन्न ठिकानों के अलावा बिहार के मुजफ्फरपुर, दिल्ली एनसीआर और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में एक साथ छापेमारी की थी। रांची में पूजा सिंघल के करीबी एक सीए के घर से मोटी नकदी मिली है, जो जिससे कि वो उसने बिछौना बना करके रखा था। इसके अलावा उनके पास से 8 करोड़ रुपए की अचल संपत्ति मिलने की भी खबर है, लेकिन अभी ईडी ने आधिकारिक रूप से कुछ भी नहीं कहा है। बिहार के मधुबनी से पूजा सिंघल के ससुर कामेश्वर झा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है।
सिर्फ इतना ही नहीं कि उन्होंने माइनिंग सेक्रेटरी रहते हुए जो खानों का अलॉटमेंट किया उसमें धांधलेबाजी हुई और उसकी डोर कहीं न कहीं आरोप लग रहे हैं कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनके परिवार से भी जुड़े हुए हैं, जिसकी वजह से उनमें छटपटाहट है। इन्होंने मनरेगा में भी मनमानी की। मनरेगा योजना से जुड़ी दो एनजीओ को छः करोड़ रुपए के ठेके दिए। इस मामले में विधानसभा में सवाल उठा, बाद में उन्हें क्लीन चिट मिल गई। जबकि खूंटी में उपायुक्त रहने के दौरान मनरेगा में 16 करोड़ रुपए के घोटाले में इनका नाम आया, जिसकी जांच अभी ईडी कर रही है। इससे पहले पलामू में उपायुक्त रहने के दौरान पूजा सिंघल पर उषा मार्टिन ग्रुप को कठौतिया कोल ब्लॉक आवंटन में नियमों की अनदेखी का आरोप लगा।
जैसा कि आपने सुना। अब इस मामले में इनके ससुर भी गिरफ्तार हो रहे हैं, पति तक आंच पहुंच रही है। हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं, कहा जाता है कि उनके और उनके परिवार या उनके नज़दीकियों को भी इन्होंने खान अलॉट किया है। माइनिंग सेक्रेटरी है इस समय। और एक बार तो रघुबर दास जब मुख्यमंत्री थे और जनता दरबार लगाए हुए थे, उस जनता दरबार में ये भी बैठी हुई थी और इनके सामने ही किसी ने शिकायत कर दी।
रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।